So guys welcome back to our channel Dynamic Techno. दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम जानेंगे Windows 11 का आपको bootable pendrive कैसे बनाना है। bootable pendrive आखिरकार होता क्या है, बहुत सारे लोग को ये नहीं पता होगा। तो चलिए एक सिंपल लैंग्वेज में आपको बता देता हूँ आखिरकार bootable pendrive क्या है। जैसे कि दोस्तों अपना लैपटॉप या फिर पीसी पे कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना चाहते हैं Windows 10 या फिर Windows 11। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों जैसे कि आप Windows 11 इंस्टॉल करना चाहते हैं अपना पीसी पर, तो उसमें क्या होगा दोस्तों, अपना पेन ड्राइव पर पहले से ही Windows 11 का जो सेटअप का आपको डाउनलोड करके रेडी करना पड़ता है। जब आप सक्सेसफुली रेडी कर लेते हैं उसको कहते हैं bootable pendrive या फिर कह लो USB flash drive. तो कैसे करना है दोस्तों, चलिए वीडियो में हम जानते हैं। पहले दोस्तों अपना पेन ड्राइव को अपना पीसी या फिर लैपटॉप में आपको इंसर्ट कर लेना है। इंसर्ट करने के बाद चलिए आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, दिस पीसी पर चले जाके आपको देखने के लिए मिलेगा अभी मेरा पेन ड्राइव अभी आ चुका है। अपना पेन ड्राइव पर कोई भी ऐसे इंपॉर्टेंट डाटा है तो दोस्तों आपको कॉपी करके रख लेना अपना कंप्यूटर पर। Then क्या करना है दोस्तों, अपना पेन ड्राइव पर आपको एक बार राइट क्लिक करके फॉर्मेट पर क्लिक करना है। फॉर्मेट पर क्लिक करके आपको देखने के लिए मिलेगा। चलिए मैं अभी स्टार्ट कर लेता हूँ। स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद ये अभी मैं ओके कर लेता हूँ फिर से। Then ये सक्सेसफुली दोस्तों मेरा पेन ड्राइव में जो भी डाटा है वो सक्सेसफुली फॉर्मेट हो जाएगा। यहाँ पर then मैं ओके करके फिर से मैं क्लोज कर लेता हूँ। क्लोज करने के बाद अभी मेरा पेन ड्राइव पूरी तरह से एम्प्टी हो चुका है। आपको एट जी बी तक मैक्सिमम स्पेस होना चाहिए, ठीक है, अपना पेन ड्राइव पर। Then मैं क्लोज कर लेता हूँ। क्लोज करने के बाद अभी मैं क्रोम ब्राउजर ओपन कर लूँगा। क्रोम ब्राउजर आपको भी ओपन करना है दोस्तों। क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको सर्च बार पर टाइप करना है, इसमें आपको लिखना है Windows 11। Windows 11 लिखने के बाद चलिए मैं अभी एंटर प्रेस कर लेता हूँ। एंटर प्रेस करने के बाद दोस्तों Windows 11 का जो ऑफिशियल साइट होता है आपको टॉप में देखने के लिए मिल जाएगा। इसका जो लिंक है आपको मैं कमेंट में पिन कर दूंगा या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो इस साइट पर मैं क्लिक कर लूंगा। इस साइट पर क्लिक करने के बाद जो साइट का इंटरफेस होता है वो आपको ऐसा कुछ देखने के लिए मिल जाएगा। Then आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद क्रिएट Windows 11 इंस्टॉलेशन मीडिया का सेक्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। Then दोस्तों नीचे एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा, डाउनलोड नाउ का ऑप्शन मिलता है। डाउनलोड आपको नाउ पर क्लिक कर लेना है। चलिए मैं डाउनलोड नाउ पर क्लिक कर लेता हूं। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों जो मीडिया क्रिएशन टूल होता है अभी डाउनलोड सक्सेसफुली हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा, इस आइकन पर मैं क्लिक कर लेता हूं। इस आइकन पर क्लिक करने के बाद जो भी फाइल फोल्डर पर है ये लोकेशन पर आ जाएगा। आने के बाद इस आइकन पर आपको राइट क्लिक करना है। मीडिया क्रिएशन टूल पर राइट क्लिक करने के बाद रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर आपको क्लिक करना होगा। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको परमिशन के लिए आपको यस कर लेना है। यस करने के बाद अभी ये देखने के लिए मिलेगा बैकग्राउंड पर ये स्टार्ट हो चुका है रनिंग। चलिए इसको मिनिमाइज कर लेता हूँ। Then आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों अभी एक पॉपअप विंडो आ चुका है, getting a few thing ready. अभी दोस्तों इसमें थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा। प्रोसेसिंग लेने के बाद आपको वेट करना है। Then यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को जो लाइसेंस को आपको यहाँ पर एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो मैं चलिए एक्सेप्ट पर क्लिक करके फिर से यहाँ पर जो popup window getting a few thing ready आ चुका है। तो आपको फिर से दोस्तों यहाँ पे वेट करना है दोस्तों आपको पेशेंस के साथ। Then यहाँ पे और एक विंडो आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों, थोड़ा सा ये प्रोसेसिंग लेने के बाद यहाँ पे और एक पॉपअप विंडो देखने के लिए मिलेगा, सिलेक्ट लैंग्वेज एंड एडिशन। इसमें दोस्तों आपको ऑन टिक कर लेना है। ऑन टिक करने के बाद आपका जो भी लैंग्वेज है आप चूज कर सकते हैं। आपको यहाँ पर एडिशन Windows 11 का ही देखने के लिए मिल जाता है। ठीक है, तो चलिए मैं अभी कर लेता हूँ, इसको रहने देता हूँ ऐसे ही as it is. Okay, next करने के बाद दोस्तों यहाँ पे और एक पॉपअप विंडो देखने के लिए मिलता है, choose which media to use मिलता है दोस्तों यहाँ पर यूएसबी फ्लैश ड्राइव और एक आईएसओ फाइल। तो आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, यूएसबी फ्लैश ड्राइव को आपको टिक लगा देना है, ऐसे रहने देना है। देन आपको नेक्स्ट करना है। फिर से नेक्स्ट करने के बाद सिलेक्ट यूएसबी फ्लैश ड्राइव, यानी कि दोस्तों आपका जो पेन ड्राइव को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। इसमें सिलेक्ट करने के बाद फिर से आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे डाउनलोडिंग Windows 11, यानी कि अभी जो सेटअप होता है अभी डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। आपको वेट करना है पेशेंस के साथ। जब यहाँ पे सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आपका जो एमबी यानी कि डाटा कितना लगेगा मैं आपको बता दूं, पाँच से छः जीबी तक आपको यहाँ पर रिचार्ज कर लेना है दोस्तों। पाँच से छः जीबी आपको ये डाउनलोड करने में लगेगा, तो आपको स्टोर कर लेना है अपना डाटा को। देन दोस्तों ये जब सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाएगा, होने के बाद यहाँ पर वेरीफाई योर डाउनलोड का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलता है। इसमें भी दोस्तों ये प्रोग्रेसेस लेगा। जब ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा फिर से यहाँ पर और एक आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलता है क्रिएटिंग Windows 11 मीडिया, ये भी यहाँ पर ये प्रोसेसिंग लेगा, आपको वेट करना है। Your USB flash drive is ready, ऐसा कुछ यहाँ पर लिखा हुआ जाएगा। देन यहाँ पे चलिए मैं फिनिश कर लेता हूँ। फिनिश करने के बाद दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा ये क्लोज हो जाएगा। होने के बाद दिस पीसी पर आता हूँ दोस्तों। दिस पीसी पर आने के बाद जो मेरा पेन ड्राइव होता है दोस्तों अभी सक्सेसफुली बूटेबल हो चुका है। यहाँ पर जो मीडिया क्रिएशन टूल का आइकन भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, आ चुका है। अभी दोस्तों सक्सेसफुली अपना लैपटॉप या पीसी पर आप इंस्टॉल कर सकते हैं Windows 11 को यूएसबी फ्लैश ड्राइव के थ्रू। आपको ऐसे स्टेप बाय स्टेप कर लेना है दोस्तों। अगर कोई भी प्रॉब्लम वगैरह आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपको जरूर गाइड करूंगा। ऑलराइट गाइज, आपने देख लिया कैसे आपको बूटेबल पेन ड्राइव आपको बनाना है, पूरी वीडियो में आपको डिटेल पर बता दिया हूँ। ऐसे दोस्तों आपको कर लेना है, आपका भी सक्सेसफुली हो जाएगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट ऑसम वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा। वीडियो पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। Have a nice day, see you soon. जय हिंद।